तो अब हम बात करने वाले हैं शक या सीथियंस के बारे में, Sakas या Scythians। तो बात कब की है? बात है फर्स्ट सेंचुरी बीसी से फोर्थ सेंचुरी एडी के बीच की। इस दौरान लगभग सेकेंड सेंचुरी के राउंड, सेकेंड सेंचुरी बीसी के राउंड जो शक हैं, इन्होंने परथिया में और बैक्ट्रिया में, जहाँ पे सेल्यूसिड एम्पायर रूल कर रही थी, वहाँ पे ये अटैक करते हैं और उन्हें हरा देते हैं। और उन्हें हराने के बाद इनका कॉन्फिडेंस हो जाता है हाई और ये इंकरेज होते हैं इंडिया की तरफ आने को। अब क्वेश्चन ये कि ये उधर गए ही क्यों हैं, ये फिर इंडिया भी क्यों आना चाह रहे हैं? तो इसके पीछे रीज़न है यूची। यूची क्या है? यूची एक सेंट्रल एशियन नोमैडिक एक ट्राइब है और इन लोगों ने उत्पात मचा रखा था इधर चाइना सेंट्रल एशिया वाले पार्ट में। तो ये लोग Sakas को इन्होंने पुश किया और इस वजह से जो Sakas हैं इन्हें शकों को जाना पड़ गया किधर, बैक्ट्रिया की तरफ। और बैक्ट्रिया और परथिया में वहाँ जब ये जीत जाते हैं तब इनको लगता है कि अब इंडिया की तरफ आना चाहिए। अब इंडिया में इन्होंने एंट्री कहाँ से मारी है? बोलन पास से, पाकिस्तान के बोलन पास से इनका इंडिया में एंट्री होता है। और इन्होंने जो ग्रीक नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया के नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में जो ग्रीक रूल कर रहे थे उन्हें हरा दिया। और उसके बाद जब ये इंडिया का कुछ पार्ट इन्होंने जब कैप्चर किया तो वो पार्ट जितना कि इंडो ग्रीक्स ने कैप्चर किया था उससे ज़्यादा था, much larger part of India than had the Greeks. तो ग्रीक्स ने इंडिया का जितना पार्ट कैप्चर कर रखा था उससे ज़्यादा इन्होंने कैप्चर किया। और उस टाइम पे क्योंकि कोई पावरफुल रूलर नहीं था तो इस वजह से इन्हें कोई रेजिस्टेंस नहीं मिला। और फिर बाद में क्योंकि ये पूरी, पूरी तरह से इंडियंस हो गए, इंडियंस कल्चर को अडॉप्ट कर लिया, तो इस वजह से ये पब्लिक में ही एक तरह से घुल मिल गए। अब ये यहाँ जब आए तो इनकी पांच ब्रांच यहाँ पे रूल कर रही थी, यानी ये पांच पार्ट में डिवाइड हो गए। और उसमें से उन पांच पार्ट में से जो वेस्टर्न इंडिया में जो पार्ट इनका रूल कर रहा था, शक का जो ब्रांच वेस्टर्न पार्ट में रूल कर रही थी, वो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव थी, जिसने कि फोर सेंचुरीज तक यहाँ पे रूल किया। और इनको जो गुजरात के थ्रू जो इनका ट्रेड होता था उससे इन्हें काफ़ी फ़ायदा होता था।
और इन्होंने सिल्वर कॉइन्स भी इशू किए। अब जो इनकी पाँच ब्रांच थी उनको देख लेते हैं। तो उसमें से एक ब्रांच थी जो कि अफगानिस्तान के काबुल से रूल कर रही थी, एक ब्रांच थी जो कि पंजाब के तक्षशिला से रूल कर रही थी, एक ब्रांच थी जो कि मथुरा से रूल कर रही थी, एक ब्रांच थी जो उज्जैन वेस्टर्न पार्ट से रूल कर रही थी, और यही थी सबसे ज़्यादा टाइम तक रूल करने वाली, फोर्थ सेंचुरी एडी तक इसने रूल किया। और एक और ब्रांच थी जो कि डेक्कन के अपर पार्ट से यानी नासिक से रूल कर रही थी। तो इस तरीके से ये पाँच जो लोकेशन हमने आपको बताए, ये मैप में भी ऊपर से नीचे की तरफ ही है, नॉर्थ से साउथ की तरफ। काबुल हो गया, उसके बाद तक्षशिला हो गया, उसके बाद मथुरा हो गया, उसके बाद उज्जैन हो गया और उसके बाद नासिक हो गया। आप यहाँ भी देख सकते हैं, यहाँ ये रहा तक्षशिला, ये रहा मथुरा, ये रहा उज्जैन, और एक सेंटर यहाँ और एक सेंटर इधर कहीं। तो इस तरीके से इनके यहाँ पे सेंटर्स हो गए। अब इसके बाद जब भी आपसे बोला जाए सिथियन, तो सिथियन या सकाज में सबसे जो इम्पोर्टेंट नेम है वो है Rudradama फर्स्ट का। वो नेम किसका है? Rudradama फर्स्ट का। ये है Rudradama फर्स्ट। और Rudradama फर्स्ट जो है उज्जैन से रूल करते थे 150 एडी के राउंड। और ये इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये हैं तो क्या सीथियन, लेकिन उसके बाद भी उसके बाद भी इन्होंने संस्कृत से इनका बहुत लगाव था। और इन्होंने इंडिया में जो अब तक हमारे पास इंस्क्रिप्शन अवेलेबल हैं उसमें ये सबसे पुराना यानी कि सबसे पहला इंस्क्रिप्शन हमें मिला जो कि प्योर संस्कृत लैंग्वेज में है। किस लैंग्वेज में है? प्योर संस्कृत में है। तो ये इनकी बात है जो इनको खास बना देती है। और जूनागढ़ का रॉक इंस्क्रिप्शन जो है उसमें इन्होंने ये बात बता रखी है कि Sudarshana_Lake को इन्होंने रिपेयर करवाया था जो कि मौर्य के टाइम पे बनवाई गई थी। इसके अलावा इन्होंने रूल तो केवल सिंध वाले रीजन पे, ना केवल रूल इन्होंने सिंध वाले रीजन पे किया, बल्कि इंडिया के गुजरात, कोंकण, नर्मदा वैली, मालवा, Kathiawar, इन सब तक इनका इन्फ्लुएंस था। फिर इसके बाद एक यहाँ पे और इम्पोर्टेंट इंसिडेंट है, वो ये कि उज्जैन के कोई रूलर थे जिन्होंने अपने आप को विक्रमादित्य कहा था। उन्होंने उन्होंने Sakas के साथ एक वॉर उनका हुआ था और उस वॉर में वो जीत गए थे। और जीतने के बाद उन्होंने ये टाइटल लिया था विक्रमादित्य और उन्होंने स्टार्ट किया था Vikram_Samvat, या जिसको Malwa_Samvat भी कहते हैं। और ये है टाइमिंग 57 बीसी की। अब ये जो टाइटल था विक्रमादित्य, उसके बाद इतना फेमस हुआ कि लगभग बाद में काफ़ी सारे रूलर्स ने जो इम्पोर्टेंट अचीवमेंट हुआ करती थी उसमें ये टाइटल उन्होंने लेना स्टार्ट कर दिया। तो ये बिल्कुल वैसा ही था जैसे कि जो रोमन एम्परर हुआ करते थे वो सीजर टाइटल लिया करते थे। तो यानी कि अपने यहाँ जिस तरीके से विक्रमादित्य टाइटल है वैसे ही वेस्ट में सीजर टाइटल का यूज़ किया गया। अब ये विक्रमादित्य इतना फेवरेट टाइटल हो गया कि लगभग चौदह विक्रमादित्य हमको पास्ट में मिलते हैं, फोर्टीन विक्रमादित्य हमको हिस्ट्री में मिलते हैं। हालांकि इसमें से विक्रमादित्य जो सबसे फेमस है वो है चंद्रगुप्त सेकंड। गुप्ता डायनेस्टी के जो चंद्रगुप्त सेकंड हैं, हम इन्हें ही विक्रमादित्य के नाम से ज़्यादातर जानते हैं, यही सबसे फेमस रहे हैं। और ये जो टाइटल लेने का जो सिलसिला था ये कब तक, ट्वेल्थ सेंचुरी एडी तक चलता रहा है। और ख़ास तौर पे जो वेस्टर्न पार्ट इंडिया का था वहाँ के जो रूलर्स थे वो इस तरीके से टाइटल लिया करते थे। इसके अलावा शक रूलर्स में और जो इम्पोर्टेंट रूलर्स हैं उसमें नापान का नाम भी इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा उसबदेव, गमटिका और चष्टन। सबसे जो लास्ट शक रूलर थे वो थे रुद्र सिम्हा थर्ड, और इन्हें हराया था चंद्रगुप्त सेकंड ने। चंद्रगुप्त सेकंड ने 390 एडी के आसपास इन्हें हराया था। और हमें इसके अलावा जितने भी इंस्क्रिप्शन इस टाइम पे, इस टाइम के मिलते हैं वो सारे के सारे प्राकृत लैंग्वेज में मिलते हैं। इसका रीज़न ये है कि अशोक के टाइम पे मौर्यन पीरियड में जो प्राकृत है वो लगभग स्टेट लैंग्वेज की तरह उसको एक स्टेटस मिल चुका था। तो ये रही बात Sakas की, यानी Scythians की।
तो अब हम बात करने वाले हैं contribution of Sakas for Indian culture, या ये भी कह सकते हैं impact of Sakas in India. तो इसमें जो शक थे इन्होंने तक्षशिला, सिंधु, मथुरा, पंजाब, उज्जैन, सौराष्ट्र, गुजरात और महाराष्ट्र में अपना पूरा एम्पायर इस्टेब्लिश किया था। अब क्योंकि स्टार्टिंग में तो ये फॉरेनर ही थे, तो इस वजह से इनको जो इंडियन रूलर्स थे उनके साथ एक लंबे टाइम तक स्ट्रगल करना पड़ा। लेकिन बाद में ये इंडियन जो कल्चर है, जो इंडियन लाइफस्टाइल है, उसमें पूरी तरह से घुल मिल गए। तो अब हम देखते हैं कि इनका जो भारतीय जीवन है और संस्कृति है उसमें इनका क्या कंट्रीब्यूशन रहा है। तो सबसे इसमें हम इस, इस टॉपिक को हम पांच पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं, पांच पॉइंट्स में हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे इंडियनाइजेशन ऑफ Sakas।
उसके बाद हम बात करेंगे एडमिनिस्ट्रेशन की, उसके बाद हम बात करेंगे रिलीजियस पॉलिसी की, उसके बाद हम बात करेंगे इकोनॉमिक इंकरेजमेंट की, और उसके बाद हम बात करेंगे लिटरेचर और कल्चरल कंट्रीब्यूशन की। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इंडियनाइजेशन की। जैसा कि हमने पहले ही बता दिया कि ये इनका जो ओरिजिन है वो कहाँ से है, वो चाइना के नॉर्थ वेस्ट पार्ट से है, यानी कि एक तरह से ये विदेशी आक्रमणकारी थे। लेकिन ये भारत आकर के यहीं की जो कल्चर है इसी के साथ पूरी तरह से अमलगमेट हो गए। इन्होंने भारतीय संस्कृति को आत्मसात कर लिया, यहाँ तक कि जो वर्णाश्रम धर्म होता था उसको भी अडॉप्ट कर लिया। अब ये इनके नाम से पता चलता है कि इन्होंने किस तरीके से इंडियन कल्चर को अडॉप्ट किया था। जैसे कि इनके नाम जय दामन, Rudradama, जीव दामन, ये सब इनके नाम हुआ करते थे। और इन्होंने भारतीयों से मैट्रिमोनियल रिलेशन भी बनाए, विवाह भी किए। जूनागढ़ और कन्हेरी का जो इंस्क्रिप्शन है उससे ही पता चलता है कि जो शक नरेश Rudradama थे उनकी डॉटर का मैरिज सातवाहन नरेश शातकर्णी या जिनको वशिष्ठी पुत्र पुलुमवी भी कहा जाता था उनके साथ हुआ था। इसी तरीके से एक एग्जाम्पल और है, नागार्जुनी कोंडा के इंस्क्रिप्शन से पता चलता है कि जो शक रूलर थे रुद्रसेन, उनकी डॉटर थी Rudrabhattarika. इनका मैरिज हुआ था इक्ष्वाकु नरेश वीर पुरुष दत्त के साथ। तो इस तरीके से इन हम एग्जाम्पल से ये और इनके नाम से ये समझ सकते हैं कि किस तरीके से जो शक थे इनका इंडियनाइजेशन हो गया था, ये पूरी तरह से इंडियन हो गए थे। अब हम बात करते हैं एडमिनिस्ट्रेशन की। तो इनका जो एडमिनिस्ट्रेशन है ये भी इंडिया में इसका काफ़ी इम्पैक्ट रहा। यहाँ जो शक रूलर हुआ करते थे उनको ईश्वर या देवता माना जाता था, यानी कि जो डिवाइन जो ओरिजिन है उसका कॉन्सेप्ट इन्होंने अडॉप्ट किया। ये लोग चक्रवर्तिन, अधिराज, राजाधिराज, देवपुत्र इस तरह के टाइटल्स को धारण किया करते थे। और ये अपने आप को हिंदू धर्म के प्रोटेक्टर प्रोटेक्टर के तौर पे, संरक्षक के तौर पे ये अपने आप को प्रदर्शित करते थे और सम्राट को सलाह देने के लिए मंत्री हुआ करते थे। अब जो शक एम्पायर था ये काफ़ी सारे प्रोविंस में डिवाइडेड था और प्रोविंस के जो रूलर हुआ करते थे उनको कहा जाता था क्षत्रप। और एडमिनिस्ट्रेशन की जो सबसे छोटी यूनिट थी वो थी विलेज, और विलेज का जो हेड होता था इसको कहा जाता था ग्रामिक या ग्राम भोजक। जो प्रोविंस होता था ये जनरली ऐसा होता था कि इनको इंडिपेंडेंस मिलता था। इसके अलावा इम्पोर्टेंट जो ऑफिसर्स थे उसमें होते थे महासेनापति, दंडनायक, महादंडनायक, सेनानीय, ये सब। तो ये ऑफिसर्स के नेम थे। और जो स्थानीय स्वशासन संस्थाएँ थी, यानी कि जो रीजनल जो जो लोकल इंडिपेंडेंट यूनिट्स हुआ करती थी, उन उनमें जो सम्राट होता था उसका इंटरफेयर नहीं होता था।
तो ये थी बात एडमिनिस्ट्रेशन की। अब हम बात करते हैं इनकी रिलीजियस पॉलिसी कैसी थी। तो क्योंकि भारतीय संस्कृति को ग्रहण करने पर जो शक थे, इन्होंने भारतीय धर्मों को भी ग्रहण कर लिया था। मथुरा के शक रूलर थे, उनके टाइम पे जैन और ब्राह्मण रिलीजन मथुरा में काफ़ी ये प्रचलित था। तो इस टाइम पे बहुत सारे इंस्क्रिप्शन ऐसे मिले हैं जिसमें कि ये बात पता चलती है कि महावीर के प्रति श्रद्धा और भक्ति दर्शा रहे हों। इसके अलावा यहाँ पे बहुत सारे जैन स्तूप भी इस एरिया में मिलते हैं। तो इस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि मथुरा के जो शक रूलर थे और क्षत्रप थे, ये जैन रिलीजन के लिए काफ़ी लिबरल थे। फिर नॉर्थ वेस्ट पार्ट में जो शक रूलर थे, ये बौद्ध रिलीजन को प्रोटेक्ट करने वाले थे और इनके एम्पायर में तक्षशिला में और मनिख्याल में जो कि पाकिस्तान में है, ये बुद्धिस्ट सेंटर हुआ करते थे। तो वेस्टर्न इंडिया में और महाराष्ट्र में जो शक थे, ये ब्राह्मण और बौद्ध दोनों ही धर्मों के लिए उदार थे। ये ब्राह्मणों को, भिक्षुओं को और जो बुद्धिस्ट संघ हुआ करते थे, उनको ये काफ़ी डोनेशन देते थे, दान दिया करते थे। तीर्थ यात्रा और तीर्थ स्नान, इन सब का भी काफ़ी ये प्रचलन में, ये खुद भी इसको प्रचलन में ला, लाए थे। और इसके अलावा गांव और पैसे भी ये लोग दान किया करते थे। कन्हेरी की इंस्क्रिप्शन में ये बात आती है कि इन्होंने बुद्धिस्ट संघ के लिए करिजक एक गांव जो है वो दान दिया, इसका वर्णन वहाँ पे आता है। फिर इसके बाद इनके बहुत सारे ऐसे भी कॉइन्स मिले हैं जिसमें कि शिव पार्वती की फोटो चित्र बना हुआ है और इस तरह से पता चलता है कि काफ़ी सारे शक रूलर्स थे जिन्होंने शैव रिलीजन को भी एक्सेप्ट कर लिया था। महाभारत में तो शक द्वीप में भगवान शिव की पूजा का भी उल्लेख आता है। नाग पूजा और सूर्य पूजा भी शकों में काफ़ी प्रचलित हो चुकी थी और इसमें नाग पूजा के तो बहुत सारे इंस्क्रिप्शन मिलते हैं। मथुरा में एक इंस्क्रिप्शन है जो कि नागमूर्ति पे ही बना हुआ है, मतलब नागमूर्ति पे ही इन्होंने कुछ लिखवाया हुआ है। और एक और इंस्क्रिप्शन है जिसमें सर्पराज दधिकर्ण का वर्णन आता है। पुराणों में भी ये बात आती है कि शाम राजा थे कोई, उन्होंने सिंध रीजन में सूर्य मंदिर का निर्माण कराया था और उस समय उन्हें ब्राह्मण पुजारी उपलब्ध नहीं हो पा रहा था। तब उन्होंने शक ब्राह्मण, यानी कि वो शक जो कि बाद में हिंदू बन गए और फिर उनको हिंदू में आने के बाद उनको ब्राह्मण का दर्जा मिला, तो शक ब्राह्मण को सूर्य पूजा के लिए बुलाया गया था। तो आज भी सूर्य पूजा करने वाले ये जो ब्राह्मण हुआ करते थे, इनको शक द्वीपी ब्राह्मण कहा जाता है। तो इस तरीके से <clears throat> शकों के इंकरेजमेंट के बाद उस रीजन में सूर्य पूजा का बहुत प्रसार हुआ। इसके बाद चित्तौड़ और दशपुर में, जो कि मंदसौर में है, चित्तौड़ राजस्थान में, यहाँ पे तो फिफ्थ और सिक्स सेंचुरी तक जो सन टेंपल है, सूर्य मंदिर है, वो विद्यमान थे। अब इसमें हालाँकि कुछ विद्वानों का ये मानना है कि शकों ने शायद जो भागवत रिलीजन है इसको एक्सेप्ट नहीं किया था, लेकिन फिर भी ये तो कहा जा मोटे तौर पे ये कह सकते हैं कि जो जिस तरीके से इंडियन रूलर्स हुआ करते थे उसी तरीके से शक भी धार्मिक मामले में सहिष्णु थे। और ख़ास बात की बाकी जैसे जो इन्वेडर्स बाद में आएँगे या जो पहले आए थे तो वो लोग धार्मिक अत्याचार करते थे जो आगे अभी आने वाले हैं, लेकिन इन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया था। तो ये तो बात हो गई इनकी रिलीजियस पॉलिसी को लेकर के और जो भी हमारे पास डिटेल्स थी। अब हम बात करते हैं कि किस तरीके से इनके टाइम पे इकोनॉमिक डेवलपमेंट रहा। देखिए, इसमें डाउट तो नहीं है कि जो शक थे ये लगातार वॉर में ही बिजी रह गए, लेकिन इसके बाद भी इन्होंने इंडियन ट्रेड को काफ़ी इनकरेज किया और इनके अंडर में जो भी रीजन था वहाँ पे काफ़ी उसको इस मामले में उन्नतिशील बना दिया। और इनके टाइम पे व्यवसायिक क्षेत्र में बहुत उन्नति हुई। इनके टाइम पे दो मेन पाथ थे ट्रेड के लिए। नंबर वन पाटलिपुत्र से होता था और कौशाम्बी और उज्जैन से होता हुआ कहाँ पहुँचता था? बैरीगाजा। तो एक तो ये ट्रेड रूट था। दो इंपॉर्टेंट ट्रेड रूट है जिसमें से नंबर वन कहाँ से कहाँ? पाटलिपुत्र से भड़ौच यानी बैरीगाजा, और कहाँ से होते हुए? कौशाम्बी और उज्जैन होते हुए। दूसरा था जो पाटलिपुत्र से मथुरा और सिंध घाटी से होते हुए बैक्ट्रिया तक जाता था। एक तीसरा भी रूट था जो कि इनके अंडर में नहीं था, वो था जो पाटलिपुत्र से वैशाली और श्रावस्ती होते हुए नेपाल जाता था। इसी तरीके से साउथ इंडिया में भी दो इंपॉर्टेंट रूट थे, जैसे कि एक मछलीपट्टनम से और दूसरा बिनुकोंड से। तो इस तरीके से ये इंपॉर्टेंट रूट्स हुआ करते थे। फिर इसके बाद इंपोर्ट की अगर बात करें तो इंपोर्ट में ये लोग जो शराब हुआ करती थी वो, और सिल्वर के बहुत सारे बर्तन, और जो राजा हुआ करते थे उनका जो अंतःपुर होता था, अंतःपुर मतलब जहाँ पे वो अपने रानी के साथ रहते थे, तो उसके लिए उसके लिए सुंदर रमणियाँ मंगाई जाती थी। और ये तो हो गई बात इम्पोर्ट की। अब एक्सपोर्ट की बात करें तो भारत से बाहर मोती, बहुमूल्य रत्न, हाथी दांत की सुंदर वस्तुएँ, गरम मसाले, सूती रेशमी वस्त्र, श्रृंगार के प्रसाधन, औषधियाँ, ये सब चीज़ें भेजी जाती थी। और व्यापारी और व्यवसायी जो हुआ करते थे उसमें टैक्स लगता था। ये बात Rudradama के जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन से पता चलती है। और इनका जो रिलेशन था वो सेंट्रल एशिया और चा-, चाइना और अदर कंट्रीज़ के साथ इनका ट्रेड का रिलेशन था, कल्चरल रिलेशन भी था। फिर इसके बाद नासिक में एक इंस्क्रिप्शन से ये बात पता चली है कि जो बुनकर हैं उनका एक संघ का यहाँ पे उल्लेख आता है। और ये जो संघ हुआ करते थे, ये जो इनके बुनकरों के संघ होते थे, इनका काम क्या होता था, ये अपने कम्युनिटी वालों की जो इंटरेस्ट होते थे उनको प्रोटेक्ट करते थे। ये एक तरह से आ, जो आज के मॉडर्न टाइम पे जो बैंक होते हैं तो उसी तरीके से ये काम किया करते थे। ये बुनकरों से जो उनका फंड हुआ करता था उससे उसको जमा भी करते थे और उनको टाइम टाइम पे उनको लोन भी दिया करते थे। तो ये बैंक का ही काम हो गया। तो इस तरीके से ये बातें आती हैं नासिक के इंस्क्रिप्शन में। अब हम बात करते हैं शक का जो लिटरेचर में और कल्च-, कल्चरल पार्ट में क्या इम्पैक्ट था। तो देखिए, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है और बड़ी अच्छी बात है कि इन्होंने संस्कृत लैंग्वेज को स्टेट लैंग्वेज बनाया था और काफ़ी इसको इनकरेज किया। ये बात ऐसे पता चलती है कि जो इनके सबसे इम्पोर्टेंट रूलर हैं Rudradama, इन्होंने गिरनार और जून या जूनागढ़ का जो इंस्क्रिप्शन है वो बिल्कुल शुद्ध गद्यात्मक संस्कृत शैली का एक अच्छा उदाहरण है ये। तो इसके अलावा मालवा में जो शक रीजन था वहाँ पे उज्जैन ज्योतिष का एक केंद्र बन गया था। ग्रह नक्षत्र के अध्ययन के लिए यहाँ पंडित जी लोग को विशेष सुविधाएँ मिलती थी और इस तरीके से आज तक प्रेजेंट टाइम में भी उज्जैन जो है ज्योतिष का एक अच्छा सेंटर बना हुआ है। फिर इसके बाद इसके अलावा इनकी म्यूज़िक में भी काफ़ी इंटरेस्ट था। एक मतंग मुनि हुए हैं फिफ्थ या eighth fifth six eighth century AD की आ, का है इनका टाइम बताया जाता है। तो इनकी एक बुक है संस्कृत में Brihaddeshi, तो इसमें शाक शक मिश्रित और शकाच इस तरीके के संगीत का उल्लेख आता है। और एक शक रूलर थे जिनका नाम था Rudradama. तो ये कहा जाता है कि Rudradama गंधर्व विद्या में प्रवीण थे। गंधर्व विद्या मतलब आप ऐसे समझ लीजिए कि संगीत की एकदम उच्चतम विद्या, ऐसे समझा जा सकता है इसको।
तो शक जो थे, क्योंकि जिस एरिया से आए थे वहाँ ऑलरेडी ग्रीक और जो पर्शियन थे उनमें कल्चरल एक्सचेंज हुआ करता था। तो एक तरह से कहना चाहिए कि इनके ब्लड में ही था कि पूरा मिक्सचर में किस तरीके से चीज़ों को लेना है। तो यही बात ये अपने साथ इंडिया लेकर के आए थे। जब ये इंडिया में भी आए तो इस तरीके से इनके जो कॉइन्स थे उसमें जो ग्रीक जो कॉइन्स का इफ़ेक्ट है वो देखने को मिलता है। तो अब एक लास्ट पॉइंट है वो ये कि जो हमारे कॉस्ट्यूम थे उसमें इनका बहुत इम्पैक्ट पड़ा। जैसे कि इन्होंने सलवार और जो घुटने तक के बूट होते हैं, अचकन होता है, ये सब शकों से ही हमें मिला है। अब इसमें सलवार और अचकन तो आज भी काफ़ी ज़्यादा लोकप्रिय है। तो ये था पूरा शक का इंडियन कल्चर और इंडियन सोसाइटी में क्या इनका।